हेलो गाइस, रक्षा बनन हो या फिर हो दिवाली, सभी की घरों में खीर जरूर बनती है तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल आथेंटिक तरीके से रबडिदार खीर जिसमें न तो मैंने मिल्कमेट यूज किया है और नहीं मिल्क पाउडर यूज किया है फिर भी इतनी टेश्टी बनेगी कि आप हर बारी से बनाना चाहेंगे आप देख सकते हैं कितनी गाड़ी बनी है, कोई मिल्क पाउडर, कोई मिल्कमेट यूज नहीं किया है मैंने बहुत आसान तरीका है और बहुत कम इंग्रेडियंट मैंने इसमें यूज किये है तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं, मैं हुए एकता और आप देख रहे हैं कुकिंग लॉजिक चावल की खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम एक इस तरह की चावल लेने चाहिए, वो हम देख लेते हैं ये देखे एक इस तरह के आते हैं बास्मती खंडा और एक आते हैं बास्मती तुकड़ा राइस जो कि बहुत छोटे छोटे बनानी है तो छोटे चावल आप ले तो खीर बहुत अच्छी बनेगी क्योंकि चावल अच्छे से पक जाते हैं और दूर के साथ अच्छे से घुल कर दूर को गाड़ा भी करते हैं तो आज हम इरी टुकड़ा चावल से ही बनाएंगी खीर अगर बास्मती नहों टुकड़ा राइस तो भी कोई बात नहीं है लेकिन चावल टुकड़े वाले ही ले तो बहुत अच्छी बनेगी खीर फिर इसे दो से तीन बार अच्छी तरह लेते हैं और उसकी बादी से 15-20 मिनट के लिए भीगो कर रख देते हैं भीगो कर रखना बहुत चरूरी है क्योंकि आप भीगो कर रखेंगे तो चावल वैसे ही थोड़े गल आते हैं और जब हम इसे दूर में डालते हैं तो वो जल्दी पक जाते हैं और खीर जल्दी बन जाती है यहां पर आदी छोटी कटोरी चावल लिये है मैंने जो कि वजन से 50-60 ग्राम की लगबग है अब हमें कड़ाई ले ले लेते हैं और उसमें डाल लेते हैं दो से तीन चमच पानी अगर हम कड़ाई में थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं तो दूर नीचे की तल्ले म हमारी जलती नहीं है वैसे तो इसे चलाना जरूरी होता है यहां पर मैंने मलाई वाला दूर लिया है अगर आपको रबडी रार खीर बनानी है बिलकुल गाड़ी बनानी है तो आप मलाई वाला दूर ही ले भैस का दूर भी ले सकते हैं गाएं का दूर भी ले सकते हैं जो बेग बॉयलाता है तो उसके बाद चावल हमने लिये थे भीगो कर उसे हम इसमें डाल लेते हैं चावल का पानी पूरा निकाल लेना है उसके बाद इसमें हम एड़ करते हैं चमच से अगर हम देखी तो ये पाच चमच भीगे हुए चावल है घर वाली चमच है जो हम डेली म मिला लेते हैं और इसे गाड़ा कर लेते हैं गैस की फ्लेम इस समय हाइपर होनी चाहिए अगर हम इसे लगातार चला रहे हैं तो हाइपर भी हम इसे पका सकते हैं और अगर हम बीच बीच पे नहीं चला रहे हैं तो इसे आप लो कर लीजे और थोड़ी देरी से 10 मिनट के करीब पकने दीजे जब दूद आदे से थोड़ा और कम हो जाएगा मतब समझ लेना है कि दूद गाड़ा हो चुका है दूद को गाड़ा होने देते हैं हमने जो कटोरी में दूद लिया था उसमें हम मिला लेते हैं थोड़ा सा केसर केसर से बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और कलर भी आता है अगर आप अच्छी क्वालिटी का केसर लेते हैं तो देखी कलर कितनी जल्दी आ जाता है और गरम दूद में और जल्दी कलर निखर कर आता है यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि खीर में कभी भी शक्कर पहले नहीं डाली जाती अगर चीनी आप पहले डाल देंगे तो चावल बहुत देर में पकेंगे या फिर कच्चे रह जाएंगे इसलिए चीनी हमेशा चावल के पकने के बाद ही डाले खीर में ये भी बोला जाता है कि किश्मिश नहीं डाली जाती क्यों नहीं डाली जाती ये तो मुझे भी नहीं पता है अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट में जरूर बताईए चली अब हम चावल को देख लेते हैं कि चावल पक गए है कि नहीं थोड़े से चावल को आप हाँ से मैश करकर देख लीजे, ये देखे बहुत अच्छी तरह से पक चुके हैं, चावल अगर अच्छी तरह से पकी होंगे तभी खीर में सुआद आएगा, इसलिए चावल का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है हमें, अब हम छोटी कटोरी से पौना कटोरी चीनी डाल लेते हैं, जो कि एक लिटर दूट के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, चमच से भी मैं आपको बता देती हूँ कि ये कितना है, चमच से देखें तो आठ चमच चीनी डाली है मैंने, अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं, तो एक चमच और पाड़ा होता है, और खीर भी जल्दी बन कर तयार होती है, इस तरीके से अगर आप खीर बनाते हैं, तो 15-20 मिनट में खीर बन कर बिल्कुल तयार हो जाती है, इसके बार हम यहाँ पर डाल लेते हैं, इलाची पाउडर, अगर आप पाउडर फॉर्म में डालना चाहते हैं तो बिल्कुल डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर थोड़ी मोटी रखी है, क्योंकि मेरे आप थोड़ा मोटा पसंद करते हैं, अब हम इसमें ड्राफूट्स एड़ कर लेते हैं, ड्राफूट्स पर मैंने यहाँ पर काजू बडाम और पिष्टा लिया है, साथ ही डालेंगे क कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, सबसे पहले तो चावल को भीगोना न भूले, उसे भीगो कर रखेंगे तो खीर बहुत अच्छी बनेगी, दूद जब भी ले तो मलाई उक दूद ले तो उससे बिल्कुल रबड़ीदार खीर बनेगी, दूद कच्चा ह या फिर पहले से उबला हुआ हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी दूद आप ले सकते हैं, और तीसरी, जब भी हम खीर बनाते हैं, तो उसे थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहें, नहीं तो खीर तलने में लग सकती है, जिसे पूरी खीर में स्मेल हो कई बार ऐसा भी हो जाता है कि खीर में चावल जादा हो जाते हैं, तो कोई घवराने की बात नहीं है, थोड़ा सा दूद आप अलग से गाड़ा कर लीजिए और उसे इसमें मिक्स कर दीजिए, खीर बिलकुल पर्फेक्ट बन जाएगी, तो ये देखिए फ्रेंस मैंने ब करके देखिएगा, बहुत अच्छी लगेगी आपको, बिलकुल आसान तरीका है और बिलकुल सिंपल इंग्रेजेंट है, कोई इसमें मावा नहीं, मिल्क मेड नहीं, दूर पाउडर नहीं, सिर्फ घर की कुछ चीजों से हम रबडी डार खीर बना सकते हैं, सिर्फ हमें अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर करिए और अपने फैमिली और फ्रेंस के साथ इसे शेयर जरूर करिए, इस रक्षा बंदन में एक बार इस तरीके से खीर जरूर बनाएंगे, तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रैसिपी के साथ, तब तक के लिए कि बाई वीडियो और और अट टक केल